नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है जीवात्मा एक स्वतंत्र एवं अन्य अनादि तत्वों से पृथक सत्ता और पदार्थ है। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए, वैदिक भजनों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद। आइए आगे बढ़ते हैं, विषय की ओर चलते हैं। हमारा यह संसार ईश्वर, जीव तथा प्रकृति इन तीन सत्ताओं व पदार्थों से युक्त है। अनंत आकाश का भी अस्तित्व है, परंतु यह कभी किसी विकार को प्राप्त न होने वाला, किसी प्रकार की क्रिया न करने वाला व इसमें क्रिया होकर कोई नया पदार्थ बनने वाला पदार्थ है। ईश्वर, जीव तथा प्रकृति यह तीनों अनादि पदार्थ इस अनंत व्यापक आकाश में ही रहते हैं। ईश्वर के गुण, कर्म, स्वभाव इतर जीव व प्रकृति से पृथक हैं, जिनका ज्ञान इस सृष्टि के लोगों को प्रथम चार वेदों से अनादिकाल में हुआ था। आज भी वेद ही ईश्वर के सत्य यथार्थ स्वरूप को जानने का सबसे प्रमुख साधन है। सृष्टि के आरंभ में परमात्मा ने वेदों का ज्ञान चार ऋषियों अग्नि, वायु, आदित्य, अंगिरा को दिया था। इन ऋषियों ने एक अन्य ऋषि ब्रह्मा जी को वेदों का ज्ञान कराया। ब्रह्मा जो है परमात्मा द्वारा अमैथुनी सृष्टि में उत्पन्न अन्य स्त्री और पुरुषों में इन ऋषियों द्वारा ही ज्ञान का प्रचार किया गया। यहीं से ऋषि परंपरा स्थापित हुई। महाभारत काल तक ऋषि परंपरा अवचन अवांछनीय रूप से चलती रही। सभी ऋषि वेदों का अध्ययन करने के साथ साथ वेद मंत्रों के अर्थों का साक्षात्कार करने का प्रयत्न करते थे। वह सब अपने शिष्यों को वेदाध्ययन कराकर तैयार करते और उनके साथ मिलकर वेद ज्ञान से युक्त ग्रंथों के लेखन, उपदेश आदि से वेदों का प्रचार करते थे। राजाओं व साधारण जन की शंकाओं, भ्रांतियों का निराकरण भी इन ऋषियों के द्वारा ही होता था। इस प्रकार वेदों के प्रचार तथा ऋषियों के वेद व्याख्यान रूपी ग्रंथ, उपनिषद, दर्शन, मनुस्मृति, ब्राह्मण आदि के द्वारा महाभारत काल तक वेद के सत्य अर्थों का प्रचार देश देशांतर में होता था। पाँच हजार वर्ष पूर्व महाभारत युद्ध के बाद देश में अव्यवस्था उत्पन्न होने से वेद प्रचार प्रभावित हुआ, जिससे लोगों में भ्रांतियाँ उत्पन्न होकर अनेकानेक अंधविश्वास उत्पन्न हो गए। इन अंधविश्वासों के कारण ईश्वर, जीवात्मा, प्रकृति के सद्ज्ञान के विषय में अविद्या का विस्तार होता गया। इस अविद्या के कारण अधिकांश लोग ईश्वर, जीव आदि के सत्य स्वरूप को भूल गए और समय समय पर देश देशांतर में अविद्या से युक्त अन्य मत मतांतर स्थापित होकर अस्तित्व में आ गए, जो आज भी विद्यमान है। अध्ययन करने पर ज्ञात होता है कि आज भी मत मतांतर ईश्वर व जीवात्मा संबंधित अविद्या से युक्त है।
ऋषि दयानंद ने अपने अमर ग्रंथ सत्यार्थ प्रकाश में सभी मत मतांतरों की अविद्या प्रकाश किया है। अविद्या सहित सत्यार्थ प्रकाश वेदों के सच्चे स्वरूप व विद्या का प्रकाशक होने के कारण यह ग्रंथ वर्तमान में वेद प्रचार का प्रमुख ग्रंथ बन गया है। सत्यार्थ प्रकाश की शिक्षाओं, विषय वस्तु के ने सभी मतों पर उनके चिंतन प्रणाली पर प्रभाव डाला है। सत्यार्थ प्रकाश में मत मतांतरों की परीक्षा व जो समीक्षा की गई है, उसका यथोचित समाधान अद्यावधि देखने को नहीं मिलता। सत्यार्थ प्रकाश के आधार पर मत मतांतरों ने अपनी मान्यताओं की अपेक्षित सुधार भी नहीं किए। इस कारण से वेद प्रचार की आवश्यकता आज भी बनी हुई है। बिना वेद विद्या व वैदिक मान्यताओं सिद्धांतों के प्रचार से संसार से अविद्या दूर नहीं की जा सकती। इसके बिना समस्त मनुष्य जाति को दुखों से मुक्त एवं सुखों से युक्त नहीं किया जा सकता। अतः सृष्टि में विद्यमान ईश्वर, जीव, प्रकृति के सत्य स्वरूप के प्रचार की आवश्यकता आज भी बनी हुई है। वेद प्रचार व वेद मंत्रों के सत्य अर्थों के ज्ञान से ही मनुष्य की बुद्धि सत्य ज्ञान को प्राप्त होकर सुखों की प्राप्त होती है। इस कारण से आर्य समाज आज भी सत्यार्थ प्रकाश, वेदों के ऋषि दयानंद और आर्य विद्वानों के भाष्य सहित ऋषियों के ग्रंथ, मुख्यतः उपनिषदों, दर्शनों, मनुस्मृति आदि का प्रचार करता है। इनका अध्ययन कर लेने पर मनुष्य ईश्वर सहित जीवात्मा प्रकृति के सत्य स्वरूप को प्राप्त होकर निर्भ्रांत हो जाता है। अतः वेदानुसार ईश्वर, जीव, प्रकृति के सत्य स्वरूप, गुण, कर्म, स्वभाव का प्रचार करना आज भी समीचीन है। सभी मनुष्यों को यह ज्ञान होना चाहिए कि उनका यथार्थ स्वरूप क्या है। उसके लिए यह आवश्यक होता है कि मनुष्य के शरीर में एक सत्य चित्त आत्मा का निवास होता है। वस्तुतः मनुष्य शरीर में मुख्य सत्ता इस चेतन आत्मा ही होती है। इसी के लिए परमात्मा मनुष्य को जन्म देते हैं। मनुष्य जन्म आत्मा का ही जन्म होता है। यदि आत्मा ना होता तो फिर मनुष्य का जन्म भी ना होता। मनुष्य का जन्म अपने पूर्व जन्मों के कर्मों के पाप और पुण्य रूपी कर्मों के सुख और दुख रूपी फलों को भोगने के लिए होता है। इसके लिए परमात्मा की व्यवस्था युवा माता पिताओं से कन्या और बालक शिशुओं का जन्म होता है, जो वृद्धि को प्राप्त होकर शिशु से बालक, किशोर, युवा, प्रौढ़ और वृद्ध बनते हैं। मनुष्य योनि उभय योनि है। इसमें मनुष्य शुभ और अशुभ कर्मों को करते हैं, पूर्वकृत कर्मों के फल का भोग भी करते हैं। मनुष्य योनि में मनुष्य अपने पूर्व जन्मों के कर्मों का फल भोग कर उनका कुछ मात्रा में क्षय करते हैं। यदि मनुष्य इस जन्म में वेदाध्ययन को प्राप्त होकर ईश्वर के कर्म फल विधान को जानकर अशुभ व पाप कर्मों का करना छोड़ देते हैं तो उनकी आत्मा की उन्नति होती है। उनका कर्माशय उनको सुख प्रदान करता है, दुखों के प्राप्त होने से रक्षा करता है।
मनुष्य वेद व वैदिक साहित्य सहित सत्यार्थ प्रकाश आदि ग्रंथों का अध्ययन कर पंचमहायज्ञ करने संबंधित अपने सभी कर्तव्यों को जान लेता है, जिसको करने से उसे धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष की प्राप्ति होती है। मोक्ष का अर्थ जन्म मरण सहित सभी दुखों से छूटना, ईश्वर के सानिध्य में इकतीस नीर, दस खरब, चालीस अरब वर्षों तक रहकर पूर्ण आनंद का भोग करना होता है। मोक्ष के स्वरूप और उसकी प्राप्ति के साधनों का वर्णन वेद सहित सत्यार्थ प्रकाश ग्रंथ के नवम समुल्लास में उपलब्ध होता है। इस सामग्री का अध्ययन करके मनुष्य अपने जीवन को सन्मार्ग पर अग्रसर कर उसके निकट पहुँच सकते हैं। प्राचीन काल में हमारे ऋषि मुनि और धर्मात्मा कोटि के लोग वेदाध्ययन करने सहित मोक्ष की प्राप्ति के लिए ही प्रयत्न करते हुए दृष्टिगोचर होते हैं। जब तक हमारा देश ऋषियों और धर्मात्माओं से युक्त था, देश में मनुष्य वर्तमान की अपेक्षा अधिक उन्नत चरित्र और नैतिकता के गुणों के धनी, सुखी, स्वस्थ, रोग रहित, दीर्घायु को प्राप्त होते थे। आज के समय में भी वैदिक जीवन ही उत्तम सिद्ध होता है। इससे मनुष्य ईश्वर व आत्मा को जानकर उनके ध्यान व चिंतन से ईश्वर के निकट से निकटतर होता है। मनुष्य सत्कर्मों को करते हुए आत्मा के लक्ष्य मोक्ष की ओर प्रवृत्त होकर ईश्वर व मोक्ष के निकटता को प्राप्त करता है। अतः सभी दुखों से रहित मोक्ष को सब मनुष्यों को जानना चाहिए। उसके साधनों को जीवन में धारण और आचरण में लाकर अपने वर्तमान भविष्य के जन्मों को सुखद और मोक्ष प्राप्ति में सहायक बनाना चाहिए। मनुष्य का शरीर पंच महाभूतों से बना हुआ है। जिसका आदि होता है उसका अंत भी निश्चित होता है। सिद्धांत है कि जिसका जन्म हुआ है उसकी मृत्यु भी अवश्य होगी। इस संसार में जन्म धर्मा मनुष्य सभी प्राणियों की मृत्यु होती ही देखते हैं। इस सृष्टि में आदि काल से अब तक जितने भी प्राणी उत्पन्न हुए हैं वह अभी सभी मृत्यु को प्राप्त हुए हैं। हमें भी इसी प्रक्रिया से गुजरना है। हमारे वश में केवल वेद ज्ञान की प्राप्ति, सदकर्मों का आचरण है। इसे करके हम अपने जीवन को ईश्वर व ऋषियों की आज्ञा के अनुसार सत्य बोलकर धर्म का आचरण करके व्यतीत कर सकते हैं। हमें अपनी आत्मा के सत्य स्वरूप को भी जानना है। वेद आदि शास्त्रों से आत्मा अनादि व अनुत्पन्न सिद्ध होता है। आत्मा का नाश और अभाव तीनों कालों में कभी नहीं होता और ना होगा। यह आत्मा सूक्ष्म, एकदेशीय, ससीम, अल्पज्ञ है। इसमें मनुष्य योनि में जन्म लेकर ज्ञान को प्राप्त होने, वेदानुसार कर्म करने की योग्यता और क्षमता होती है। इसे अपने सभी कर्मों का फल जन्म जन्मांतर में अनेक योनियों में भोगना पड़ता है। हमारा जन्म आत्मा का जो जन्म है और मरण के बंधनों से बंधा हुआ अपने किए सभी कर्मों का भोक्ता होता है। शुभ, उत्तम और श्रेष्ठ कर्मों का फल सुख, अशुभ और पाप कर्मों का फल दुख और जीवन की अवनति होती है। मनुस्मृति में कहा गया है कि आत्मा सिर के बाल के अग्रभाग के सोवे भाग करने व सोवे भाग में पुनः एक सोवे भाग करने पर जो उसका सोवा भाग होता है उसके बराबर होता है। इससे जीवात्मा का परिमाण सूक्ष्मता का अनुमान लगाया जा सकता है। इसी सूक्ष्मता के कारण हमारी आत्मा जो है आंखों से दिखाई नहीं देती।
इतना सूक्ष्म आत्मा हम मनुष्यों और प्राणियों के शरीरों में निवास करता हुआ इन्हें चलाता है। यही हमारा सत्य स्वरूप है। हमारे ज्ञान और कर्मों सहित अन्य मनुष्यों की संगति से ही हमारी शुभ और अशुभ कर्मों में प्रवृत्ति बनती है। हमें जीवन में धर्म का पालन करना चाहिए। धर्म क्या है इसका ऋषि दयानंद द्वारा बताया गया उत्तर है कि जो पक्षपात रहित न्याय आचरण, सत्य भाषण आदि युक्त हो, ईश्वर आज्ञा वेदों से अविरुद्ध है, उसको धर्म कहते हैं। जो पक्षपात सहित अन्याय आचरण, मिथ्य भाषण आदि, ईश्वर आज्ञा भंग, वेद विरुद्ध है, उसको अधर्म कहते हैं। जीव को परिभाषित करते हुए ऋषि ने लिखा है कि जो इच्छा, द्वेष, सुख, दुख, ज्ञान आदि गुण सहित अल्पज्ञ, नित्य, सदा हर काल में रहने वाला, उसी को जीव मानता हूँ। हमने लेख में जीवात्मा के स्वरूप व कर्तव्यों की चर्चा की है। आशा है कि पाठक इस लेख को पसंद करेंगे। ओम। इस तरह के अन्य वैदिक लेखों के लिए, प्रेरणादायक कहानियों के लिए, महापुरुषों के जीवन परिचय के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट करें। धन्यवाद।